हेलो गाइज आज मैं आपको जीवी वाटसप के पांच खुफिया सेटिंग्स के बारे में बताऊंगा ये पांचो सेटिंग्स काफी यूसफुल हैं और इसके बारे में बहुत कम लोग ही जानते हैं तो ये पांचो खुफिया सेटिंग्स के बारे में जानने के लिए वीड देखा है वाह इसमें जाएंगे जीबी सेटिंग्स में जाएंगे सबसữ ऊपर में हैं यहाँ प्राइवेसी एन स्पैबस्टी स्क्याहँट दिया वाइस इसमें जाएँगे तो अब स्क्रॉल करके नीचे जाएंगे चैट्स में यहां पर देखिए अब आप यहां पर देखिए जीवी वाटसाप के पांच फीचर्स दिये हुए यह फीचर्स किस तरह से काम करते हैं मैं आज आपको वन बाइवन बताऊंगा तो सबसे पहला फीचर जो दिया हुआ यहां पे वो है डिजेबल फॉर्वर्डिट यह किस तरह से काम करता है यह आप पहले जान लिए अक्सर आपने देखा होगा कि जब भी कोई मैसेज वाटसाप पे आता है कोई अच्छा मैसेज आता है तो उसको आप फॉर्वर्ड कर द इसको आउन करने के बाद जो भी मैसेज आप फॉर्वर्ड करोगे तो वो टैग वहाँ पे नहीं जाएगा यहां पर फिर से मैं वही मैसेज सेम फॉर्वर्ड करके आपको दिखाता हूँ यह दिखिए मैंने मैसेज भीज दिया अब यह वाटसाप ओपन करके आपको दिख गया है चलिए अब मैं आपको दूसरे फीचर के बारे में बताता हूँ एंटी डिलीट मैसेजज ये फीचर की इस तरह से काम करता है अब वो जान लिए इस फीचर को आउन करने के बाद वाटसप में आपको जो भी कभी कोई मैसेज भीजेगा यार वो चाहेगा कि वो उसको डिलीट कर दे तो वो मैसेज वो डिलीट नहीं कर पाएगा उसके मोबाइल में सो होगा कि उसने डिलीट कर दिया लेकिन आपके मोबाइल से वो डिलीट नहीं होगा कहने मतलब है कि एक बार जिसने आपको message कर दिया वो दोबारा उसको delete नहीं कर पाएगा इस feature को on करने के बाद एक example से इसको देखिए अब समझेए इस feature को on करने बाद देखिए मैं आपको message delete करके दिखाता हूँ कि किस तरह से ये work करता है यहाँ पे देखिए अनु जी यो सेल्फ को मैंने एक message अभी 11 बचकर 21 मिनट भेजा और उसको delete कर दिया अब यहाँ पे देखिए वो message 11 बचकर 21 मिनट में अनु टेलिनोर से आया है अनु जी यो सेल्फ को लेकिन वो delete यहाँ से नहीं हुआ तो देखा आपने ये feature किस तरह से काम करता है चलिए अब मैं आपको number 3 के बारे में बताता हूँ So blue ticks after reply यहाँ पे देखिए लिखा हुआ So blue ticks after reply इसके नीचे लिखा Contact will only see blue ticks after you reply माल देजे किसी ने आपको कोई message भेजा WhatsApp पर और आप चाहते हो कि आप वो message पढ़ो मगर blue ticks सामने वाले को सो ना हो सिर्फ double tick सो हो तो उसके लिए ये feature काम में आता है इसको on करने के बाद चितने भी message आपके पास आएंगे और आप वो पढ़ लोगे लेकिन सामने वाले को blue tick तब तक सो नहीं होगा अब gb whatsapp open करेंगे इसको मैंने message देख लिया अब इसको बंद करके फिर से regular whatsapp अपना open करेंगे अन्नू जियो self open करेंगे यहाँ पे देखिए double tick सो हो रहा है मगर blue tick सो नहीं हो रहा जबके मैंने message पढ़ लिया है अब फिर से हम gb whatsapp open करेंगे इस whatsapp को बंद करके अन्नू टेली नौर को reply करेंगे उसके बाद देखेंगे कि blue tick सो होता है की ने अब अपना gb whatsapp बंद करके हम अपना regular whatsapp open करेंगे अब यहाँ पे देखिए blue tick भी सो हो रहा तो यह feature इस तरह से काम करता है अब बारी है number 4 की तो number 4 में क्या है hide view status देखें यहाँ पे लिखा हुआ don't tell contact that you have viewed their status इसका मतलब यह हुआ माल लेज़े किसी दोस्त ने अपना status लगाया है whatsapp में और आप चाहते हो कि वो status आप देखो मगर उसको पता ना चले कि आपने वो status देख लिया है तो वहाँ पे उसको सो नहीं होगा कि आपने वो status देखा है समझ गया ना मैं क्या कह रहा हूँ चलिए अब number 5 final और अंतीम features के बारे में जान लिते हैं anti delete status इस features की मदद से कोई भी delete किया हुआ status भी आप देख पाऊगे कहने का मतलब है किसी ने status लगाया और फिर वो delete कर दिया अगर आप यह feature on कर देते हो तो सामने वाले को पता भी नहीं चलेगा कि यह status आपने देख लिया है और उसको आप download भी कर सकते हो यह देखे यह feature मैंने on कर दिया है और आप इस status को मैं डिल्ट कर देता हूँ अब मैं GB WhatsApp उपना open करके आप दिखाता हूँ दिखिए status वहाँ पे है की नहीं है यह दिखिए इस status हो कर रहा है इसको आप download भी कर सकते हो तो दोस्तों यह थे जिबी WhatsApp के 5 hidden secret अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें कमेंट करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं पुलें आज की लिए वसे इतना ही मिलते है नेक्स्ट वीडियो में थैंक्यू बाइबाइ